नाम नेकूम, आज हम बनाएंगे कफ स्लीप्स की लेटेस्ट डिजाइन इस डिजाइन को आप अफगानी सल्वार या सिंपल स्लीप्स पर भी बना सकते हैं इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें 2 इंच का स्क्वायर कट कर लेना है धेर सारा इसी तरह रखकर फोल्ड करके धागे से अच्छी तरह से टाइट बांध लेना है इसी तरह धेर सारा तयार कर ले ट्रेंगल बनाने के लिए 3 इंच का स्क्वायर कट कर लेंगे धेर सारा तीन इंच चौड़ी पत्टी ले लेंगे अपने स्लीप के हिसाब रखके लंबी पत्टी लेंगे पत्टी को बीड से इस तरह फोल्ड कर लेंगे पेस्टिंग पेपर हास्ट लीए जिससे फिनिशिंग आती है डिजाइन बनाने में फिर इस तरह ट्रेंगल बना कर और सितारे वादी पट्टी जो है उसको अटेज करके लंबी सिलाई लगा देंगे इसी तरह दोसे साइट पर भी ट्रेंगल बना कर पट्टी लगा लेंगे पर यह ध्यान दे कि ट्रेंगल का नोक एक दोसरे से मिला रहे दो इन से चोड़ी लंबी पट्टी लेंगे इस तरह फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे सिलने के बाद फिर धाय धाय इंच पर पट्टी को कट कर लेंगे पट्टी को इस तरह फोल्ड करके ट्रेंगल के साइड साइड में हर जगा अटैज कर लेंगे देर इंच की चोड़ी लंबी पट्टी काट लेंगे रिजायन कोल्टी साइड रखकर पट्टी के साथ सिलाई कर लेंगे फिर सीधी साइड पलटकर पाई पीन जैसा बना लें फिर दोनों साइड इसी तरह पट्टी लगाकर सिलाई करें झाल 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 फिर स्लीस को सीधी साइड रखकर चुनट बना ले फिर दिजाइन को चुनट पर रखकर सीधी सिलाई कर ले इसे ट्रेंगल की नौक को हैंड स्टिच कर ले और पट्टियों में तेन तेन मोतियां अटेच कर ले इसे हमारी डिजाइन और भी खुबसूरत लगेंगे अगर यह डिजाइन अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करेंगेंगे और रखका की फॉर्वाचिंग् झाल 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 झाल